Hello, I am Dr. Firoz Morkas from Sacred Steps, Surat काफी messages आये मुझे वीडियो बनाने के लिए, मेरे students के advice के लिए तो मैं एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ आज का जो hot topic जिससे हम dangerous topic बोलते है, coronavirus अब ये coronavirus से गबरने की जरूर नहीं है नहीं panic होने की जरूर है ये coronavirus जैसा आया है, ऐसा ही चला जाएगा, लेकिन हमें precautions बहुत रखना परेगा ताकि ये फैल न जाए मैं कुछ points आपको समझा रहा हूँ, coronavirus में क्या आपको ध्यान रखना है, क्या नहीं first of all, आप अपने घर में ही रहे, बाहर निकलने की कोशिस नहीं करे और we should be very thankful, तो प्राइम मिनिस्टर मोडी जी, जिन्होंने जन्टा कर्फ्यू का अपील किया है तो Sunday की, जो मुही में उसमें आप सब joint होगे Saturday Sunday, घर से बाहर बिलकुल निकलने की कोशिस न करे और strictly घर में रहके, rules follow करने की कोशिस करे first of all, sun bath आप ले सकते हो, sun bath के straight आपके sun rays आपके उपर आएगे तो आपकी immunity और बढ़ेगी, सुबह, afternoon, evening, तीन और टीन टाइम आप जहां भी आपको time मिले, कभी भी time मिले, morning मिलेने की ज्यादा कोशिस करे तो आपको बहुत फरक पड़ेगा, अगर आपको बहार जाने का है, या फिर अगर आपको कुछ जरूरी काम है तो castor oil अपने दोनों nostrils में लगा के जाएगा, castor oil बहुत effective है, virus को inhale नहीं आने देंगे और अपने body में जाने नहीं देंगे, तीसरी बात, shake hands तो बिल्कुल burn कर दीजिए, आपने बहुत ने सुना होगा लेकिन मैं आप बहुत detail में समझे के shake hands करना burn कर दिए, सिर्फ और सिर्फ नमस्टे करे, shake hands ते भी viral बहुत fast फैलता है ये सब चीज रखने से, दूसरी बात, कि घर में आप meditation करिए, अगर आपका घर का center आपको पता है, तो रात को एक bowl भरके salt रखे, रोज रात को, अगले 7 दिन तक, या 14-15 जहां भी, आपको जितने दिन मन चाहे, आप रख सकते हो, रात को salt भरके रखे और सुबह उसे flush out कर कर दे, salt पूरी घर की negativity एब्जाव कर देता है, मैं as a counselor या मेरे meditations का जो main subject है, उसके knowledge के हिसाब सापको कहता हूँ, कि पूरी अपकी negativity सक हो जाएगी, तो center के अंदर एक bowl भरके salt रखे, और salt रखने से आपको बहुत फरक पर जाएगा घर के अंदर, meditations करिए, meditation एक best जरिया ह जैसे अभी message भी आते हैं, कि if you cannot go outside, go inside, inside मतलब में अगर आप बाहर नहीं जा सकते हैं, तो आप घर पे आवश्य नान या meditation कर सकते हैं, आपकी immunity 100% बढ़ेगी, food ऐसे ले कि जिससे आप immunity बढ़े, क्योंकि immunity एक एक ही चीज ऐसी है, कि जिससे आपकी शमता बढ़ेगी, और यह virus के लड़ने की आपको एहमियत मिलेगी, दूसरा एक general message है, कि अपने family के साथ रहे है, अब इतने time से family के साथ नहीं रहे, तो खुदरत universe ने भी हमें मौका दिया है, कि हम साथ में रहे के उस virus का face करे, है थोरा, मैं ऐसा तो नहीं कहूंगा, as a positive trainer, I don't tell, कि यह dangerous है, लेक अगर third stage आ गया है, तो बहुत तकलिफ परेगी, तो हमें वो second stage से chain तोड़नी है, वो chain किस तरह तुड़ेगी, कि आप अपने prime minister का कहा माने, appeal करे और जंटा करफी में साथ दे, fall to बाहर निकलने की कोशिस न करे, घर के खास खास चीज लाके घर पे रख दे, और एक मैं खा एक चीज मिल जाएगी time पे, लेकिन अगले दो दिन बहुत crucial है, तो उसे follow करने की कोशिस करिए, Sunday तो बिलकुल बाहर ना निकले, और जो हमारे minister ने कहा है, prime minister जी ने कहा है, कि Sunday को, शाम को, पांच बज़िया जो time है, टाली बज़िया गंटी बज़िया है, हैंसे करे, clapping करे वो भी एक scientific reason है, क्योंकि जैसे ही हम हमारे hands clapping करके, टाली बज़ाते हैं, आवास करते हैं, तो हमारे पूरा atmosphere clear हो जाता है, तो जब पूरा इंडिया में, यही time पे जब claps होगी, या आवास आएगी, तो पूरा atmosphere automatic clear हो जाएगा, यह एक positive way है, तो वो positive way को भी अपने हाथ में लिए और इसे अवश्य पूरी करने की कोशिस करें, इससे हम काफी हद तक fight कर सकेंगे, हमारा healing center है, मैं आपको एतोत नहीं कह सकता है, कि आप हमरे healing center पाया है, लेकिन आप distance healing करा सकते हो, तो यह मेरे numbers जो है, वहाँ मुझे whatsapp कर सकते हो, सूरट सूरट बाहर या पूरे इं समझ में नहीं आते है, तो जो भी आपका problem है, वह मुझे message कर सकते है, यह मेरे number 24 by 7 आपकी सेवा के लिए खुला है, मेरे इसे group से, मेरे से students है, जो बहुत अच्छे healers है, उनका भी मैंने साथ लिया है, और इसके जरी हम पूरे हमारे इंडिया में एक positive atmosphere फैला सकते है, और आखिर में एक बात कहना चाहूंगा, कि हम साथ मिलकर इसका मुकाबला 100% करेंगे, तो एक coronavirus आगे आने से अटक जाएगा, और हमारे जैसी life है, ऐसी normal life हो जाएगी, पर जो जो precautions गवर्मन ने दिये है, या फिर आप जो भी वीडियो अभी तक देखते हो, काफी वीडियो अ हो जाएगा, और अब अपनी family के साथ time बिटाए, फाल तुम मिलने की कोशिस न करें, parties या कहीं भी जाने की कोशिस न करें, बाहर तो बिलकुल नहीं, अगले 2-3 दिन बहुत crucial है, उसे follow करिए, we will fight back, stay safe, stay happy, stay fit, और corona से fight करें, वो हमारे life से निकल जाएगा, और जैसा हमारा इंडिया होगा, ऐसा वापस हो जाएगा, thank you all, अगर कुछ भी जरूर है, कुछ भी advice चाहिए मुझे, तो ये मेरे number है, you can call me, message me, खास करके जो मुझे जानते है, जो मीडिया के जरे मुझे जानते है, सबको में एक appeal करना चाहता हूँ, कि थोरे rules follow करिए, sanitizer का use करिए, अगर sanitizer आपके पास नहीं है, तो उससे भी फिकर करने की जरूर नहीं, मैं आपको एक idea दिखा रहा हूँ, आप lemon ले ले, lemon के अंदर एक hole कर दे, और वो hole से जो drops निकल ले, उससे भी आप अपने हाथ, 10-10 minute, 20 minute, 25-25 minute के बाद आप wash कर सकते हो, बाहर निकलना है, तो काम से ही निकल bigger काम मत निकले, गूमने भी मत निकले, खाने भी मत निकले, take food, healthy feet, अगर आपकी immunity system बराबर होगी, तो मैं आपको बोल सकता हूँ, डावे के साथ क्या आपको coronavirus नहीं होगा, जब आपकी immunity system weak होते हैं, तो यह problem होता है, अपने घर में, अपने elders का पूरा support करे, unity के साथ में र और से प्रातना करें, कि हमारे जो आफ़त आई है, वो जल्द से जल्द चली जाए, अगर कुछ भी काम है, तो यह मेरे number है, I am Dr. Firoz, thanking you all for listening, और अगर यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, तो इसे जाते से जाते से शेयर करें, ताकि जिसको नहीं कुछ पता है, उस करें मंदे सुबह तक, ऐसे scientific reason एक और भी है, कि यह जो जन्तु, वाइरस जो है, करोना के, वो 10 से 12 घंटे रहते हैं, जहां भी वो रहते हैं, चाहे कपड़े पर हो, बॉड़ी पर हो, कोई भी metals पर हो, तो इसे हम किस तरह दूर सकते हैं, हम एक दूर से मिलेंगे नहीं, त तो automatic ही है, जो आप कल्ला की गिंटी गिनेंगे, तो we are staying more than 24-30 hours away from each other, या society के विरुद में हम इतना time रह सकेंगे, तो अवश्य वो वाइरस का नाश होगा, यही main purpose है, जो curfew का main purpose है, that is to remain away from virus, and to clapping hands or making noise, that is cleaning the atmosphere, यह दो को follow करिये, और अपनी life को सुखी रखिये, be happy, be safe, thank you. जो